Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है friends आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो friends आप लोगों का जो एग्ज़ाम चल रहा है, आप लोगों के एग्ज़ाम को देखते हुए मैं B A, B com, B S C semester third के छात्रों के लिए Constitutions of India and human rights के top forty plus most important questions के आंसर लेकर आई हूँ friends, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चंस आप डायरेक्ट आप लोगों को ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा friends. तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट किए तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक जरूर करें, क्योंकि friends इस चैनल पर मैं हमेशा आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर लेकर आती हूँ, जो कि आप लोगों को डायरेक्टली आप लोगों के एग्जाम में देखने को क्वेश्चंस मिलता है friends. तो चलिए मैं वीडियो को आगे बढ़ाती हूँ, देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप MCQs हैं जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम में आने वाले हैं friends. आप लोग जितने भी MCQs देखेंगे सभी आप लोगों को लगभग देखने को मिलेगा आप लोगों के एग्ज़ाम में। तो चलिए वीडियो को मैं आगे बढ़ाती हूँ। तो देखिए friends, आज का सबसे पहला और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम में कितने अनुच्छेद हैं। तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है पचास, बी में दिया है चालीस और सी में दिया है अट्ठाईस और डी में दिया है इकतीस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number D. Total जो मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अनुच्छेद है वो कितने हैं? इकतीस हैं। तो आप लोग याद करते जाइएगा friends, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं। तो कितने हैं मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम में अनुच्छेद? तो इकतीस हैं। Option number D is correct. अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेकेंड। सेकेंड में एन एच आर सी के अध्यक्ष की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सत्तर है। एन एच आर सी के अध्यक्ष का जो रिटायरमेंट की आयु होती है वो सत्तर वर्ष की होती है, तो सत्तर वर्ष में रिटायरमेंट हो जाता है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है friends, आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिल सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया है कि एन एच आर सी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो friends N H R C के अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है friends. ये सभी क्वेश्चन को आप लोग अपना कॉपी में नोट करते जाइए या फिर आप लोग अभी याद करते जाइए। फोर नंबर क्वेश्चन आता है friends. फोर नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की सिफारिश करने वाली समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो मैं बता दूं ऑप्शन नंबर सी प्रधानमंत्री राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की सिफारिश करने की समिति के अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री।
अगला पांचवा क्वेश्चन आता है friends, N H R C का अध्यक्ष कौन होना चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं एन एच आर सी के अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया अध्यक्ष सहित यानी कि अध्यक्ष को मिलाकर एम एच आर सी में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो टोटल हो जाते हैं फाइव, यानी कि पाँच सदस्य होते हैं एम एच आर सी के टोटल अध्यक्ष को मिलाकर। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवन में कि एम एच आर सी एक कौन सा निकाय है? तो कौन सा निकाय होगा? शांत न्यायिक निकाय होगा। एम एच आर सी जो है वो एक शांत न्यायिक निकाय है। आठवां नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम का कौन सा अनुच्छेद जो है मानवाधिकार न्यायालयों के लिए निर्धारित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद इकतीस। अगला क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर नाइन है, वह यूनिसेफ का मुख्य कार्यालय कहाँ है? यानी कि फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को कंपटीशन एग्जाम में भी देखने को मिलता है। वह यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यूयॉर्क में है इसका मुख्यालय। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर दस में पूछा गया है कि महिलाओं का पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैक्सिको शहर में किया गया था। इलेवन नंबर क्वेश्चन आ जाता है आप लोग का, मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा एक ऐतिहासिक दस्तावेज किसके द्वारा अपनाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएनओ के द्वारा अपनाया गया था। मानव अधिकारों के जो सार्वभौम घोषणा की गई थी वो ऐतिहासिक दस्तावेज में यूएनओ के द्वारा अपनाया गया था। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा को अपन कब अपनाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 10 दिसंबर 1948 को अपनाया गया था। जो संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानवाधिकार के सार्वभौम घोषणाएं थी वो 10 दिसंबर 1948 को अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन में पूछा गया है कि सार्वभौम घोषणा को कहाँ अपनाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पेरिस में अपनाया गया था। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स आप लोगों का कि फोर्टीन नंबर में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा के प्रारूपण में प्रमुख योगदानकर्ताओं के रूप में जाने जाते थे? तो पहला फर्स्ट में बताया गया है इलेनोर रूजवेल्ट संयुक्त राज्य अमेरिका, और सेकंड में बताया गया है रेने कैसिन फ्रांस, फोर में थर्ड में बताया गया है चार्ल्स मलिक लेबनान, और फोर्थ में बताया गया है हर्नान सांता कुंज चिली, और फाइव में बताया गया है एलेक्सी पावलो सोवियत संघ। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। फोर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि सभी में अपनाया गया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आ जाता है friends. क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में पूछा गया है मानव अधिकारों के सार्वभौम घोषणा में कितने अनुच्छेद है? तो इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा टोटल मिला के इसमें तीस अनुच्छेद हैं। मानव अधिकार के सार्वभौम घोषणा में तीस अनुच्छेद हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में आ जाता है मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस दिसंबर, क्योंकि दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को इसे अपनाया गया था, तो दस दिसंबर हो जाएगा मानव अधिकार दिवस मनाने का। सत्रह नंबर क्वेश्चन में पूछा गया मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा किस पर लागू होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रत्येक व्यक्ति लिंग, जाति, धर्म एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की परवाह के बिना, यानी कि मानवाधिकारों का जो सार्वभौम घोषणा है प्रत्येक व्यक्ति लिंग, जाति, धर्म पे अपनाया जाता है। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स कि 18 नंबर पे कि मानवाधिकारों के सार्वभौम घोषणा द्वारा किन अधिकारों का समर्थन किया जाता है। फर्स्ट में बताया गया है व्यक्ति के जीवन स्वतंत्रता और सुरक्षा का अधिकार। सेकंड में बताया गया है शिक्षा का अधिकार, विचार, विवेक और धर्म की स्वतंत्रता। थर्ड में बताया गया राय और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता काम। और फोर्थ में बताया गया है अन्य देशों के, अन्य देशों में उत्पीड़न से शरण लेना और प्राप्त। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सबके ऊपर लागू होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर में पूछा गया है सभी के लिए सभी मानव अधिकार का नारा मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा कितने ईस्वी में अपनाया गया था? तो पचासवीं में अपनाया गया था। बीस नंबर क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स कि मानव अधिकारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कब था? तो अंतर्राष्ट्रीय वर्ष जो था आप लोगों का मानव अधिकारों के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में था। तो ये भी इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो आप लोग सभी क्वेश्चंस को उम्मीद है नोट करते जा रहे होंगे या फिर आप लोग याद ही करते जा रहे होंगे। देखिए फ्रेंड्स अब आप लोगों का एजर्शन रीजन का क्वेश्चन आ गया। प्रश्न एक में बताया गया है 2021 जो आप लोगों का क्वेश्चन है 21 से 30 तक, 21 से 30 तक में आप लोगों का जो क्वेश्चन पूछा जाएगा एजर्शन रीजन के बेस पे पूछा जाएगा। एक को अधिक कथन ए और दूसरे को कारण आर के रूप में लेबल किया गया है। नीचे दिए गए कूट की सहायता से जांच कीजिए कि क्या कथन सही है और एक दूसरे से संबंधित है। तो चलिए एक नंबर इक्कीस नंबर में देखते हैं हम लोग। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन में पूछा गया है क्या, तो इक्कीस नंबर में जो अधिकथन यानी ए में दिया गया है, भारतीय के मूलभूत सिद्धांतों में से एक संविधान कानून का शासन है, जबकि कारण में बताया गया है कि भारत में संविधान ने, भारत के संविधान ने प्रत्येक नागरिक को कानून के समक्ष समानता की गारंटी दी है, जो कि और उप न्यायपालिका को लोगों की अभियुक्त के अटूट संरक्षक के रूप में मान्यता दी है। तो आप लोग बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। मैं बता देती हूँ आप लोगों को कि इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ए और बी, ए और बी दोनों सही है, लेकिन जो आर ए की सही व्याख्या नहीं किया है। बाईस नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है, बाईस नंबर क्वेश्चन में दिया है कि अधिकथन, अभिकथन ए यानी कि आज भारत में महिलाओं को कानूनी रूप से सभी क्षेत्रों में पुरुषों के साथ समान अवसर प्राप्त है। और कारण में बताया गया है कि भारत का संविधान महिलाओं के प्रति किसी भी प्रकार का भेदभाव का निषेध करता है। तो दोनों ऑप्शन करेक्ट है फ्रेंड्स, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर कि ए और बी दोनों करेक्ट है और लेकिन आर ए की सही व्याख्या किया है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर तेईस में बताया गया कि अधिक अभिकथन में दिया है ए में भारत में बंधुआ मजदूरी अवैध है, यानी कि जो मजदूरी जबरन करवाया जाता है तो इस तरह का मजदूरी नहीं करवाया जाता है भारत में। और कारण में बताया गया है भारत का संविधान बंधुआ मजदूरी पर रोक लगाता है, तो इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये करेक्ट है। भारत में बंधुआ मजदूरी जो करता है उस पर रोक लगाया जाता है, ना कि बढ़ावा दिया जाता है, तो ये दोनों ही सही है। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स चौबीस नंबर में दावा ए, यानी कि जो दिया गया है ए में मौलिक अधिकार और निर्देशक सिद्धांत लोगों को भारतीय संविधान द्वारा गारंटीकृत अधिकारों विशेषाधिकारियों का एक निकाय है। कारण में बताया गया है मौलिक अधिकार न्यायोचित जबकि निर्देशक सिद्धांत नहीं है। तो आप लोग इसका करेक्ट आंसर बताइए कि क्या होगा। मैं आप लोगों को इसका करेक्ट आंसर बता दूँ तो ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये गलत है और आर सही है। जो ए दिया है वो गलत है, आर सही है, क्योंकि जो मौलिक अधिकार और निर्देशक सिद्धांत लोगों के भारतीय संविधान द्वारा गारंटीकृत अधिकारों का जो विशेषाधिकारियों का एक निकाय मानते हैं वो नहीं हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे ए को गलत माना गया है और आर को सही माना गया है।
पच्चीस नंबर क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स आप लोगों का अभिकथन ए में मौलिक कर्तव्य किसी न्यायालय के समक्ष प्रवर्तनीय नहीं होते हैं, जबकि कारण में बताया गया, रीजन में बताया गया है कि मौलिक कर्तव्यों को केवल संवैधानिक माध्यमों से ही लागू किया जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, दोनों ही सही है, ए और आर दोनों ही सही है और आर ए की सही व्याख्या भी किया है, तो दोनों करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। अगला आ जाता है छब्बीस नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है अभिकथन ए संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत क्षमादान देने और सजा को निलंबित करने, हटाने या कम करने की राष्ट्रपति की शक्ति का मानवाधिकार के दृष्टिकोण से राजनीतिक रूप से बहुत दुरुपयोग है। और कारण में बताया गया है संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के तहत मंत्रिपरिषद द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दोनों सही है लेकिन आर जो है वो एक ही सही व्याख्या नहीं किया है, इसीलिए option number B correct answer हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन नंबर आ जाता है फ्रेंड्स आप लोगों का अट्ठाईस, अभिकथन ए मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा यू डी एच आर के तहत मृत्युदंड की अनुमति नहीं है, जबकि कारण में बताया गया है आर में कि मानव अधिकारों के सार्वभौम घोषणा यू डी एच आर के अनुच्छेद पाँच के अनुसार किसी भी किसी को भी यातना या क्रूर, अमानवीय या अपमानजनक उपचार या दंड के अधीन नहीं किया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का option number A correct answer होगा, क्योंकि दोनों ही सही है, ए और आर दोनों ही सही है और आर ए की सही व्याख्या भी किया है। उनतीस नंबर क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स अभिकथन ए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किसी न्यायालय में न्यायोचित नहीं है। कारण में बताया गया है देश के शासन में निदेशक तत्व मौलिक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आप लोगों का आंसर, क्योंकि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं किया है, इसीलिए बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर तीस में बताया गया है, पूछा गया आप लोगों को कि अभिकथन ए मार्क्स धर्म के खिलाफ थे, जबकि रीजन में बताया गया धर्म जनता के अफीम है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, दोनों ही सही है और सही व्याख्या भी किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी किया है।
अगला क्वेश्चन आता है कि थर्टी वन में निम्नलिखित कानूनों के कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें जिसमें उन्होंने अस्पृश्यता की प्रथा से संबंधित मानवाधिकार समस्याओं को संबोधित किया है। तो ऑप्शन नंबर ए में पूछा, बताया गया है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम, सेकंड में बताया गया है नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम, थर्ड में बताया गया है अस्पृश्यता अपराध अधिनियम, थर्ड में बताया गया है अस्पृश्यता अपराध अधिनियम, फोर में बताया गया है बिहार हरिजन नागरिक विकलांगों को हटाना। तो यहाँ पे आप लोगों को एक सीक्वेंस में बताना था फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले फोर आएगा, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन आएगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन में आता है निम्नलिखित घटनाओं के काल क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। तो यहाँ पे कौन-कौन से घटनाएं व्यवस्थित रूप से होंगे, तो यहाँ पे आप लोगों को सीक्वेंस में बनाना है कि नेहरू रिपोर्ट, सेकंड में बताया गया है उद्देश्य संकल्प, थर्ड में बताया गया है सप्रू रिपोर्ट और फोर्थ में बताया गया है मार्ले मिंटो सुधार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों को ऑप्शन नंबर ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर होगा, फिर वन, फिर थर्ड, फिर सेकंड होगा। तो इसका फर्स्ट आंसर हो जाएगा A. Thirty three number question में आ जाता है निम्नलिखित को उनकी स्थापना के वर्ष क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसका फर्स्ट नंबर आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए में दिया है सच्चर समिति, बी में दिया है रंगनाथ मिश्रा आयोग, थर्ड में दिया है गोपाल सिंह समिति और फोर्थ में दिया है गोधरा पर नानावटी आयोग आयोग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का option number A, third, fourth, second और वन होगा इसका correct answer option number A. अगला क्वेश्चन आता है friends question number thirty four में पूछा गया है आप लोगों का कि थर्टी फोर में भारत के संविधान में निहित निम्नलिखित मौलिक अधिकारों को क्रम में व्यवस्थित करें। तो एसोसिएशन बनाने का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, मानव तस्करी और जबरन श्रम का निषेध, फोर में बताया गया संवैधानिक उपचार का अधिकार। तो इसे भी एक सीक्वेंस में आप लोगों को करना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का option number D, A first second third four सभी यहाँ पे एक सीक्वेंस में है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is right. अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स आप लोगों का थर्टी फाइव नंबर में कि निम्नलिखित मानवाधिकार सम्मेलनों को उनके अंगीकरण के कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। तो फर्स्ट में बताया गया है कि महिलाओं के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव के उन्मूलन पर कन्वेंशन करना, और सेकंड में बताया गया है नरसंहार के अपराध की रोकथाम और सजा पर कन्वेंशन। फोर्थ थर्ड में बताया गया है आप लोगों का कि प्रवासी कामगारों के अधिकारों के संरक्षण पर कन्वेंशन, और फोर्थ में बताया गया अत्याचार के खिलाफ कन्वेंशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, सेकेंड होगा, फिर फर्स्ट, फोर्थ, फिर थर्ड होगा। अगला क्वेश्चन आता है friends आप लोगों का थर्टी सिक्स में निम्नलिखित घटनाओं को नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके उस क्रम में व्यवस्थित कीजिए जिसमें वे घटित हुए हैं। तो स्वदेशी आंदोलन, मोतीलाल नेहरू समिति, भारत छोड़ो आंदोलन, जालियांवाला बाग हत्याकांड। तो ये सभी को एक सीक्वेंस में आप लोगों को करना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, first, fourth, second और थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किसने भारत के मुसलमानों के बीच शैक्षिक सुधार आंदोलन शुरू किया? तो फर्स्ट में दिया गया है सर सैयद अहमद खान, सेकंड में दिया है sir W W Hunters, third में दिया है शाह वली उल्लाह और फोर्थ में दिया है जाकिर हुसैन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, फर्स्ट और फोर्थ दोनों मिलके ये नियम लागू किए थे। अगला क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का थर्टी एट में, निम्नलिखित अवधारणाओं के अनुक्रम को व्यवस्थित करें जैसा कि वे मानवाधिकारों के सार्वभौम घोषणा उन्नीस सौ अड़तालीस के नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए दिखाई देते हैं। जैसे कि फर्स्ट में दिया है विवाह, सेकंड में दिया है शिक्षा का अधिकार, थर्ड में दिया है मनमाना गिरफ्तारी और फोर्थ में दिया है समानता। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी नाइन नंबर में पूछा गया है friends कि नागरिक और राजनीतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय वाचा उन्नीस सौ छियासठ में प्रकट होने वाली निम्नलिखित अवधारणाओं के अनुक्रम को व्यवस्थित करें। फर्स्ट में दिया है कि आंदोलन की स्वतंत्रता और सेकंड में दिया है यातना, मानव उपचार और सजा में, थर्ड में दिया है गुलामी और फोर्थ में दिया है परिवार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, second, third, one और फोर्थ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। यहाँ पे सीक्वेंस में बनाया है तो आप लोग सीक्वेंस वाइज लिख लीजिएगा friends. तो अगला क्वेश्चन आता है आप लोगों का फोर्टी नंबर में पूछा गया है निम्नलिखित क्षेत्रीय मानवाधिकार उपकरणों को उनके अंगीकृत के क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसके अंगीकृत कौन कौन से आएंगे इसे भी एक क्रम में आप लोगों को व्यवस्थित करना है। तो फर्स्ट में बताया गया है मानव और लोगों के अधिकारों पर अफ्रीकी चार्टर, सेकंड में बताया गया है मानव अधिकारों पर अमेरिकी सम्मेलन, थर्ड में बताया गया मानव अधिकारों पर यूरोपीय सम्मेलन, फोर्थ में बताया गया मानव अधिकारों पर अरब चार्टर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सीक्वेंस में आ जाएगा आप लोगों का थर्ड, सेकेंड, फर्स्ट और फोर्थ। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है friends ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में जरूर आएंगे। तो ऐसे इंपॉर्टेंट प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके जरूर बताइएगा ये सभी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आए या ना आए, नहीं आए। तो उम्मीद है ये सभी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में जरूर आएंगे क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बार रिपीट कर चुके हैं friends.
तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।